आजकल वेबसाइट बनाना कोई बड़ी बात नहीं होती। आप वर्डप्रेस के थ्रू वेबसाइट बना सकते हो, आप ब्लॉगर के थ्रू वेबसाइट्स को क्रिएट कर सकते हो। बहुत सारे अदर मीडियम्स भी हैं, जैसे विक्स डॉट कॉम हो गया, आप बहुत सारे फ्रेमवर्क आते हैं जिनके थ्रू आप वेबसाइट को क्रिएट कर सकते हो। लेकिन वेबसाइट आपकी डेटा आपको क्या देती है वो इम्पोर्टेंट होता है, और उसके जानने के लिए आपको एक टूल का इस्तेमाल करना पड़ता है जो कि बहुत ही इम्पोर्टेंट टूल होता है। तो आज की इस वीडियो में हम लोग उसी टूल के बारे में बात करेंगे, यानी कि हम google analytics के बारे में बात करेंगे। जैसे कि आप सभी जानते हैं, जैसे यूट्यूब में यूट्यूब एनालिटिक्स होता है, वैसे ही वेबसाइट्स के लिए हमारा google analytics होता है, जिसमें हमें ये पता चलता है कि हमारा जो ट्रैफिक है वो बेसिकली कहाँ से आ रहा है, मतलब एंड्रॉयड से आ रहा है, आईओएस से आ रहा है या सर्च से आ रहा है। अच्छा, कितनी देर जो विजिटर है वो हमारी वेबसाइट पर रुक रहा है, ये सारी चीज़ें हम उसमें ट्रैक करते हैं और फिर हम डिसाइड करते हैं कि किस ऑडियंस को हमें जो है टारगेट करना है। वही सेम चीज़ जैसे कि हम यूट्यूब में करते हैं कि यूट्यूब में हमारे जो निश होती है उसमें कौन सा इंटरेस्ट सबसे ज़्यादा आता है उसके ऊपर हम टारगेट करते हैं। तो इस वीडियो में मेरे साथ बने रहिएगा। मैं हूं अभिषेक, आप देख रहे हैं technical bhatnagar. जैसे कि आपको पता ही है कि मैं हूं एक प्रोडक्ट एक्सपर्ट यूट्यूब टीम के साथ। तो इस वीडियो को देखिएगा। आज की इस वीडियो में हम लोग इंटीग्रेट करना सीखेंगे कि किस तरह से आप अपनी वेबसाइट को google analytics के साथ इंटीग्रेट करेंगे। google analytics इस्तेमाल करने के लिए आपके पास होना चाहिए जीमेल का अकाउंट। तो google analytics करके जब आप google पर सर्च करते हैं तो आपको मिल जाएगा, नहीं तो आप सीधा-सीधा google analytics की वेबसाइट को भी यहाँ पर ओपन कर सकते हैं। जैसे मैंने आपसे कहा कि अगर आपके पास google का अकाउंट नहीं है या कहूँ जीमेल का अकाउंट नहीं है तो आपको पहले क्रिएट करना होगा और क्रिएट करने के बाद आप उसे ओपन करेंगे। मेरे एग्जाम्पल में मेरा ऑलरेडी अकाउंट technical bhatnagar के नाम से है तो मैं इसको डायरेक्टली ओपन कर लूँगा। आपकी नेट की स्पीड ठीक-ठाक होनी चाहिए तो आसानी के साथ खुल जाएगा। तो जैसे कि आप देख रहे हो कि एक वेबसाइट है मेरी, जो कि मैंने इवेंट वेबसाइट बनाई थी। आ, उसका डेटा अभी रिफ्लेक्ट नहीं हो रहा क्योंकि मैं इस पर वर्क नहीं कर रहा और मैंने इसको ज़रूरत से ज़्यादा इस्तेमाल भी नहीं किया है। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले एडमिन पैनल पर जाना होता है और एडमिन पैनल पर जाने के बाद आपको एक क्रिएट अकाउंट करना होता है। आप यहाँ पर 100 अकाउंट्स को क्रिएट कर सकते हैं, यानी कि आप 100 अकाउंट एक आईडी के अंदर रख सकते हैं। बहुत सिंपल होता है, कोई इसमें प्रॉब्लम्स यहाँ पर नहीं होती। ऑलरेडी मैंने काफ़ी सारे बनाए हुए हैं। अब मैं यहाँ पर क्रिएट अकाउंट पर क्लिक करूँगा और क्रिएट अकाउंट पर क्लिक करने के बाद जिस वेबसाइट के लिए आप बनाना चाहते हैं उस वेबसाइट का नाम दे दें तो आपके लिए आसानी रहेगी पहचानने में कि आपने किस वेबसाइट का नाम आपने दिया। अगर आप कुछ और नाम देना चाहें तो वो भी आप दे सकते हैं। इसके साथ साथ दोस्तों यहाँ पर सारी चीज़ों को चेक करके नेक्स्ट पे बढ़ जाइए। यहाँ पर आपके सामने एक ऑप्शन आता है जिस ऑप्शन में एक तरीके से कहूँ कि जो कंट्री है वो आप सिलेक्ट करते हैं। इसको आप बाद में भी कर सकते हैं, लेकिन जब आप सेटअप कर रहे हैं तो आप प्लीज़ इसको हाथों हाथ ही कर लें तो बहुत बेहतर आपके लिए यहाँ पर रहता है। तो यहाँ पर हमने इंडिया को ले लिया। इंडिया को लेने के बाद आपको यहाँ पर जो करेंसी है उसे भी आप चेंज करना चाहें रुपए में तो आप कर सकते हैं, लेकिन मेरे केस में मैंने इसको यूएस ही रहने दिया है। सेकेंडली आपको यहाँ पर अपना प्रोडक्ट का नाम देना होता है और प्रोडक्ट का नाम देने के बाद एक ऑप्शन इसमें मिलता है कि आप यूनिवर्सल एनालिटिक्स प्रॉपर्टी बनाना चाहते हैं या नहीं बनाना चाहते हैं, जो कि google analytics के अंदर जो है नया फीचर है और ये एक जुलाई 2023 के बाद से एक तरीके से वॉश आउट भी हो सकता है। तो यहाँ पर मैं क्रिएट कर लेता हूँ क्योंकि मुझे एडवांस फीचर्स भी चाहिए होंगे। इसको लेने के बाद आप अपनी वेबसाइट का जो एड्रेस है वो यहाँ पर पुट करेंगे, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर ध्यान रखिएगा, अगर आपकी website H T T P S पर है तो वो आपको डालनी है, या अगर आपकी सिंपल एच टी टी पी पे है तो भी आप डाल सकते हैं। लेकिन अगर एस एस एल सिक्योरिटी ले लें तो बहुत बेहतर रहता है, उससे हैकर्स से आपकी वेबसाइट बची रहती है और आपको एक एक्स्ट्रा प्रोटेक्शन लेयर भी यहाँ पर मिल जाती है। तो यहाँ पर आप अपनी वेबसाइट को डाल दीजिएगा, H T T P S already लगा हुआ है, इसको डिलीट कर दीजिए और नेक्स्ट पर आप क्लिक कर दीजिए। और बाकी सारी चीज़ें यहाँ पर आपका एनालिटिक्स और यूनि यूनिवर्सल एनालिटिक्स जो प्रॉपर्टी है वो यहाँ पर क्रिएट यहाँ पर हो जाएगी। इन सभी चीज़ों को चेक कर लीजिएगा। थोड़ा सा यहाँ पर ये आपसे पूछता है कि आपकी जो वेबसाइट की कैटेगरी है वो क्या है, तो जो भी आपकी कैटेगरी है वो आप दे दीजिए। जैसे कि मेरी वेबसाइट की कैटेगरी है एजुकेशन, तो मैं यहाँ पर एजुकेशन दे दूँगा और बिजनेस मॉडल में मैं अकेला ही काम करता हूँ तो यहाँ पर स्मॉल दे दूँगा। इसका कोई रिलेवेंस खास खास होता नहीं है, ये सिर्फ आपकी सेटिंग के लिए होता है। बाकी जो जो चीज़ें आप मेजर करना चाहते हैं वो आप यहाँ पर मेजर कर सकते हैं, उसमें आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। इसके बाद आप क्रिएट पर क्लिक कर दीजिए। क्रिएट पर क्लिक करने के बाद आपके पास I agree का एक ऑप्शन आता है। ये बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर लिखी रहती हैं, इनको पढ़ लीजिएगा, इंपॉर्टेंट होते हैं, इससे आपको बेनिफिट्स पता चल जाते हैं कि कौन-कौन से बेनिफिट्स इसके यूज़ करने के होते हैं। तो इसको फटाफट से पढ़िए और उसके बाद I accept पर क्लिक आपने कर देना है। काफ़ी लंबा है और इसमें करने के बाद आपकी जो आईडी है, वेब, वेब स्ट्रीम डिटेल्स आपकी आ जाती हैं। आ, इसको अभी हम आ, जितने भी टैग्स वगैरह हैं वो सारे यहाँ पर आपको देखने को मिल जाते हैं। आ, इसमें आपका पेज व्यू जो भी आप करना चाहते हैं वो कर लीजिए, लेकिन फ़िलहाल हम चलते हैं नेक्स्ट पोर्शन पर। नेक्स्ट पोर्शन क्या है कि आपका लेफ्ट हैंड साइड पर आपका अकाउंट आ रहा है और राइट हैंड साइड पर आपकी प्रॉपर्टी आ रही है, यानी कि आपकी वेबसाइट आ रही है। अब यहाँ पर जो है, जैसे मैंने शुरू में कहा था कि google analytics 4 में आपको दो प्रॉपर्टी यहाँ पर देखने को मिलती हैं। एक मिलती है जी ए फोर और एक मिलती है नॉर्मल वाली। इसका डिफरेंस मैं आने वाले कुछ वीडियोस में आपको बताऊंगा, तो मेरे साथ इस कोर्स में बने रहिए क्योंकि क्योंकि अब मैं आपको ऐसी चीज़ बता रहा हूँ जो यूट्यूब में हिंदी में इतने आसानी से मौजूद नहीं है। तो आप जो है मेरे साथ यूँ ही बने रहिएगा क्योंकि इसमें हम कंप्लीट बात करेंगे। और वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि वीडियो आपको ये कैसी लगी और आप क्या इस तरीके की वीडियोस और देखना चाहते हैं या नहीं देखना चाहते हैं। तो यहाँ पर आप जैसे देख पा रहे हो कि यहाँ पर दो तरीके के अकाउंट यहाँ पर क्रिएट हो गए हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले हमें जो चाहिए होता है वो चाहिए होता है ट्रै ट्रैकिंग इन्फो, और इसमें काफ़ी सारी चीज़ें आती हैं जो धीरे धीरे मैं आपको आने वाले कुछ वीडियोस में बताऊंगा। तो यहाँ पर हम ट्रैकिंग इन्फो पर जाएंगे और ट्रैकिंग कोड अपना यहाँ से ले लेंगे। तो हमारी ट्रैकिंग आईडी जो है वो जनरेट हो गई है और नीचे कोड भी जनरेट हो गया है। देखिए वर्डप्रेस के केस में आज हम बात कर रहे हैं तो वर्डप्रेस के केस में कुछ ज़्यादा प्रॉब्लम्स आती नहीं है। आ, अगर आप ब्लॉगर की बात करेंगे तो ये जो कोड है ये आपको हेड के अंदर यहाँ पर पेस्ट करना होगा। आने वाले कुछ वीडियोस में मैं आपको बता दूंगा कि किस तरह से आप हेड के हेड पोर्शन के अंदर इसको जो है वो पोस्ट करोगे। फ़िलहाल क्योंकि हम लोग वर्डप्रेस पे वर्क कर रहे हैं तो हमारा ट्रैकिंग आईडी से भी काम नहीं पड़ेगा, हम डायरेक्टली इसको इंटीग्रेट कर देंगे। तो चलिए अब वर्डप्रेस की वेबसाइट पर चलते हैं। मेरी ऑलरेडी एक वेबसाइट क्रिएटेड है, आप आ, मैंने उसको ओपन कर लिया है। आप प्लगइन पे जाएंगे और प्लगइन पर जाने के बाद ऐड न्यू पर हम लोग क्लिक करेंगे और ऐड न्यू पे क्लिक करने के बाद आ, हम यहाँ पर सर्च करेंगे गूगल। तो यहाँ पर क्या है कि गूगल के कई सारे प्लगइन्स आते हैं। पर्टिकुलरली मैं एक आ, जो मतलब प्लगइन है वो इस्तेमाल करता हूँ, जो कि मैं अभी आपको दिखा दूँगा, आपकी स्क्रीन पर आ रहा है। तो गूगल टाइप कर दीजिएगा तो गूगल किट के नाम से एक प्लगइन आ जाता है जो कि बहुत ही बढ़िया प्लगइन है और तीनों चीज़ें आपकी यहाँ पर हो जाती हैं, यानी कि सर्च कंसोल भी आ जाता है, एडसेंस भी आ जाता है, स्पीड भी आ जाती है और आपका जो एनालिटिक्स का पोर्शन है वो भी यहाँ पर बहुत ही आसानी के साथ रिफ्लेक्ट हो जाता है। तो ये मेरे को पर्सनली बहुत पसंद है और इजी टू मतलब इंस्टॉल है और बहुत ही आसानी के साथ आप इसको इंस्टॉल कर सकते हैं। जैसे इंस्टॉल हो रहा है और एक्टिवेट हो जाता है और सीधा आपका जो मेन स्ट्रीम है मतलब google analytics से डायरेक्ट कनेक्ट ये हो जाता है, तो कहीं पे उसमें प्रॉब्लम नहीं आती। तो यहाँ पर मैं एक्टिवेट कर देता हूँ और जैसे ही मैं एक्टिवेट करूँगा तो ये मुझे लेकर जाएगा कंसोल पर, यानी कहूँ डैशबोर्ड पर, और यहाँ पर स्टार्ट सेटअप पे हम लोग क्लिक करेंगे। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा और कमेंट करके बताइएगा। तो यहाँ पर आ, हमें अपनी जो आईडी है, जिस आईडी पर हमने आ, कोड बनाया था उसको यहाँ पे कनेक्ट करना पड़ेगा। तो यहाँ पर हम चेक बॉक्स पर आ, चेक लगा देंगे और गूगल से साइन अप यहाँ पर करेंगे, साइन इन करेंगे, सॉरी, एंड साइन इन पर क्लिक कर देंगे।
तो क्लिक करने के बाद ये हमें हमारी आईडी में लॉगिन कराएगा। कम्प्लीटली सेफ़ है, कोई प्रॉब्लम नहीं होता इसमें। एंड जैसे मैंने अपनी आईडी से लॉगिन यहाँ पर कर लिया है और उसके बाद सेटअप की सारी जो चीज़ें हैं वो पूरी हो जाती हैं, सारी चेक कर दीजिएगा और कंटिन्यू पर क्लिक कर दीजिएगा। अब यहाँ पर आपकी जो google वेरीफाई जो है वो आपकी होगी साइड ओनरशिप के लिए, इसको वेरीफाई पे क्लिक कर दीजिए। Turn on metrics in your dashboard, इसको भी अलाउ कर दीजिए। इसके बाद आपके पास आएगा कि सेटअप सर्च कंसोल, इसको भी सेटअप कर लीजिएगा। अगर आप सेटअप नहीं करेंगे, कैंसिल कर देंगे तो वो दोबारा से सारा चीज़ें करनी पड़ेगी। सेटअप कर लीजिएगा, कोई ऐसी इशू नहीं आती है, बस इस पर क्लिक करते रहिए, हो जाएगा। आप उसके बाद आता है google analytics को सेटअप करने का ऑप्शन, नेक्स्ट कर दीजिए। जैसे ही आप नेक्स्ट करोगे तो सारा प्रोसेस ऑटोमेट तरीके से हो जाएगा और आपके पास आपके डैशबोर्ड पर आपकी दोनों आईडी, मतलब एक तो एनालिटिक्स थ्री की आईडी, साथ साथ आपका जो अकाउंट्स वहाँ प्रॉपर्टीज़ बनी हुई हैं और साथ साथ आपकी google analytics 4 की आईडी भी आपको वहीं पर दिख जाएगी। ये बहुत अच्छा फीचर है इसके अंदर और जैसे मैंने बोला कि बहुत आसानी के साथ इसे कॉन्फ़िगर आप कर लेते हो। इसके बाद आपने कॉन्फ़िगर एनालिटिक्स पे क्लिक करना है और जैसे आप क्लिक करोगे तो congrats on completing the setup of analytics, आपका जो सेटअप है आपकी वेबसाइट के लिए वो कंप्लीट हो गया है। अब यहाँ 48 आवर्स का आप थोड़ा सा वेट कर लेना क्योंकि थोड़ा टाइम लगता है रिफ्लेक्ट होने में। नीचे जो डेटा आ रहा है वो सर्च कंसोल का आ रहा है कि आपके जो सर्च कंसोल पर क्या स्थिति चल रही है। तो ये सारी चीज़ें आपको देखने को यहाँ पर मिल जाती हैं और बहुत आसानी के साथ आप डेटा को यहाँ पर कनेक्ट कर पाते हो। तो आपको एनालिटिक्स खोलने की ज़रूरत नहीं है, हालांकि डीप थिंकिंग के लिए आपको फिर भी एनालिटिक्स खोलना पड़ेगा, बट यह है ऐसे कनेक्ट होता है। वीडियो अच्छी लगी हो तो आगे शेयर ज़रूर करिएगा।